कि अजुर को शरीर मा विटामिन को कमी तब वको सैना कस्तो मेर मा कुन विटामिन खाने रा कुन विटामिन को स्रोथ कियो आमरो शरीर लाई चाहिने मुख्य विटामिन हरू कि कि हुन लेड़न होला सुस्त बच्चा र शुरचित मात्रित्ट को लागी मम्मी नेपाल मम्स नेपाल लाई सब्सक्राइब गरनु होई र नजीके मा रहे को बेल लाई थिचनु होई र हम्रो विडियो सबे बंदा अगाडी हेडनु होई सामानने तया हम्रों सरीर मां विटामिन को कमीले गर्दा हमिलाइ अल्ची लाक्षा अनि थकान महस्य सुन्जा विटामिन बने के उटा पुषक तत्त हो जसले सरीर मां मेटाबोलिजम लाइ नियमित राखता चा मुख्य विटामिन हरू आमिले खानू पढ़ने A, B, C, D, E राके उन्सन खाना ता आमिले सब्वे विटामिन N मिनेराल सरू आमरो खाना मां इंक्लोड गराऊने पर्षा तरा आजम महजूर हरूलाई मुख्य विटामिन हरू A, B, C, D, E राके बने को की हो इसको स्रोत अरू क के उन्स रकस्त उमेर मां कुन विटामिन खानू पर्षा ता बन्ने विशय मां जानकारी गराऊशू सामने तया आमिले विटामिन कम खायू बने आमिले अलसी लागने रिंगाटा लागने ठकान महसू सुने जस्ता समस्यारू देखा पढ़ना सक्षान सस्ती शरीर का सब्बे खाले विटामिन आरू आम्रो खाना महां साटारी इंक्लूडगरा होनं परद शू खास गरे महिला हरू का लागिता लाघएक लाय म formulation गर्भा अभस्ताको विशय विच्शय बेला महा बच्चा जन्मायी को बेला महां अब मेनपोश को बेला महां पन्न लände महिन मां एकदम्य धेले विटामिन को आवस्यक उन्छा सो कुन उम्यर मां कस्ता विटामिन चाहीं चाता बंदा एदे हजोरे 20 तेखी 30 वर्षा को उम्यर मां उन्छा बने एस अबादि मां हजोरे लाए एकदम्य काम अरुको कॉरेस्पोन्सिबलीटी बढ़ी रहे को उन्छा पड़ाई मां पनी कसे कसे को पड़ाई पनी कांटिनुव बई रहे को टायम होंछा तिस देले यो उम्यर मां अजोर अरुको लागी क्यालसियम विटामिन डी विटामिन सी और फोलिक एसीड को मात्राचे अजुर अर्गो शारीर मा अत्ति आवस्यक उन्छा तीस्ते गरी एदी हजुर 30-50 को उमेर मा उन्छा 30-50 बर्ष को उमेर मा उन्छा बने एस उमेर मा पनी कैलसियम, विटामिन डी, आईरन, विटामिन सी पनी कैले काई जस्ते विटामिन ए आवस्यक उन्छा तीस्ते गरी एदी हजुर 50-70 को उमेर मा उन्छा बने कैलसियम, विटामिन डी, आईरन, विटामिन बी सेक्स, रवी टुबेल, ओमेगा प्याटी एसीड एक दमे आवस्यक कीए उन्छा तीसे लए अजर हरूलाई कुन आवस्यक बयो बने कुराज था हुदा हुदे पनी कईले काई जस्ते विटामिन ए आवस्यक कीएच बन्दा पनी विटामिन ए के में पाइनछा ता मिले रथा नहोनँ ना सक्छा तीसे ले विडियो अंतिम सम्महेरुन होला इसमा अजे हजुर अरुले कुन विटामिन को स्रोत की बटा पाइन साता विटामिन A, B, C, D, E, K को मा अजुर ला जानकारी गराऊं देशू विटामिन A ची खासकरी अजुर अरुले कीना खानू पर्दा सा पन्दा इसलिए शारीर मा अड्डी को ब्रिद्दी मा सहयक पुर्याउंदा सा आखा को भीजन मा पनी एक दमी प्लीयर भीजन मा पनी सहयक पुगदा सा आए ना अनि सस्ते अड्डी निर्मार को लागी पनी विटामिन A खासकरी श्याव, सुन्तला, आप, खर्भुजा, लगायत का फल्फुल देखिले रगाजर, फर्सी, ब्रोकावली, अंडा, कुखुराको मासु, माच्छा, सीफूड्स हरु, अरिया साक्पात हरु, पहला फल्फुल हरु मा पाइने गरिंच तिस्ते गरी विटामिन B पने स्वरिर को इसनायु लाई, सोस्त राखन, पाचन प्रणाली लाई, र मेटाबोलिजम का लागी एक दम्य आबस्य किये उन्छा, विटामिन B का मुख्य स्रोतारु, जस्ते केरा, माच्छा, आलु, दुद्जन्य पदार्थ, आदी चे विटामिन B को राम आम्र स्रोतारु मान्ना सकिन्च, तिस्ति गरी विटामिन C, आम्र अंग को आकार बड़ाउन, रक्त वाईकारु लाई, बल्यो बनाउन, रोग प्रतिरो धात्मक छे मता बड़ाउन का लागी विटामिन C एक दम्य आबस्य किये हुन्जा, उच्च कोलेस्ट्रोल, आम्र बुमिका खेल सा, सहयोगी बुमिका खेलेको उन्जा, ब्रोकावली, पालुंगो, बेडेखोरसानी, आलू, कुखराको मासू, सम्मुंद्री खानारू, आनी अमला बयो, आनी तिस्ति गरी कागती, इसको मुख्य स्रोत बान, मानिन्छा, आमला लाई, तिस्ति गरी विटामिन डी, सहरीर मा अड़ी बना उनका लागी विटामिन डी एकदम आवसी के उन्छा, इसले सहरीर मा कैल्सियम को स्तरलाइनी अंत्रण गर्षा, इसको अबाब मा अड़ी एकदम कमजोर उन्छा, तिस्ति गरी अंडा को पहिलो बाग, माच्छा को तेल, दूद, आले चे रगतमा रातो रक्त कोसी का बढ़ाऊना का लागी चाएन्छा, शरीर को सबेजस्तो अंगलाय सामन्ने रुपमा राखना का लागी पनी एसले खास पुमिका खेल्छा, अनि गोलवेडा, ओलिवायल, सुरे मुखी तेल, एवोकाडो, पालुंगो, माच्छा, आध इसले खेल्ट को लागी यो भीडियो धेरे बंदा धेरे स्यर गर्दीनू होला, अन ममी ने पाल आय सब्सक्राइब गर्नू भाय कुछाई न बानी ऐले नहीं सब्सक्राइब गर्नू होला, और हजिर अरु में लागी कुरा हारू, समस्य हारू, खुली रो कमेंट बक्स मा comment गर दिनु होला आवारी उन्ये सु प्रतिक्रिया दिदे गर नु होला रा ममी ने पाल संगई रहानु होला आमे फेरी पनी अरको प्रजेक्ट ले रहा उपस्तित उन्ये से उन्ये नई साउं तब सम्मको लागी ममी ने पाल हीर दे गर नु होला Thank you, stay healthy and enjoy your life have a good day